Hi guys, welcome back to my channel. I am Saba Naaz. कैसे हैं आप लोग? तो आज जो मैं इस वीडियो में बात करने वाली हूँ वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक लड़की के लिए, because we can not neglect personal hygiene. आप लोगों को मेकअप करना नहीं पसंद चलेगा, मत करिए। आप लोगों को स्किन केयर करना नहीं पसंद वो भी चलेगा, but we can not neglect personal hygiene. हम सबको अपना हाइजीन का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए। नो मैटर आप कितना भी बिजी हो, आप किसी भी एज ग्रुप के हो, बट आपको अपना पर्सनल हाइजीन का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए। तो आज इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ सेवन पर्सनल टिप हाइजीन की, जो आप लोगों को इस वीडियो के तुरंत बाद फॉलो कर देना स्टार्ट कर देना चाहिए। So without a further ado let's just get into the video. So जो टिप नंबर वन है वो है, अगर हम किसी से मिलने जाते हैं तो हमारा फर्स्ट इंप्रेशन बनता है हमारे लुक्स का, हमारे मेकअप का, लाइक हमने कैसे कपड़े पहने, हम कैसे तैयार हुए, वो हो गया हमारा फर्स्ट इंप्रेशन। जब हम उनसे बात करना स्टार्ट करते हैं, अगर आपको बैड ब्रीथ की प्रॉब्लम है तो आपका जो फर्स्ट इंप्रेशन है ना वहीं पे खत्म हो जाएगा, क्योंकि आपका जो बैड ब्रीथ प्रॉब्लम है दूसरे सामने वाले बंदे को काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो आपको अपना oral care करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप इसको नेग्लेक्ट नहीं कर सकते हो। I know it is very common problem, हर किसी को ये प्रॉब्लम होती है। आप ऐसे चेक कर सकते हो, जैसे अपना हाथ सामने रखो, ऐसे करो, देन स्मेल करो, आपको पता लग जाएगा आपकी ब्रीदिंग कैसी है, अच्छी है बुरी है कैसी भी है। बट नो मैटर आपकी ब्रीथ बुरी है अच्छी है, बट फिर भी आपको अपना oral care का ख्याल बहुत ज़्यादा रखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है ये। आपको करना है दिन में दो बार टूथब्रश। लाइक ये हमें बचपन से सिखाया गया है स्कूल में, घर में कि हमें ट्वाइस अ डे ब्रश करना चाहिए, बट हम लोग नहीं करते। सुबह तो उठ के हर कोई कर लेता है, बट I know बहुत सारे लोग सोने से पहले ब्रश नहीं करते। बट आपको सोने से पहले भी ब्रश करना उतना ही इंपॉर्टेंट होता है जितना सुबह उठकर, बिकॉज हम पूरे दिन का जो खाए पिए होते हैं, अगर हम रात को ऐसे ही सो जाते हैं तो हमारे मुंह में बन जाती है एक स्मेल, जो कि छः सात घंटे मुंह बंद रहने की वजह से बहुत ज़्यादा गंदी स्मेल बन जाती है एंड बैक्टीरिया हो जाते हैं, प्लेग की प्रॉब्लम हो जाती है। तो इसको आप तो इसलिए आपको दिन में दो बार ब्रश करना बहुत ज़रूरी है, एक सुबह उठकर एंड रात को सोने से पहले। सेकंड प्रॉब्लम होती है वो होती है हमारी टंग से। अगर हमारी टंग भी गंदी होती है तो भी हमें बैड ब्रीथ की प्रॉब्लम होती है, चाहे अपने दांत कितने भी क्लीन कर लो।
इस टाइप के टंग क्लीनर आपको मार्केट में ईजिली अवेलेबल है। इससे आप अपनी टंग को इस तरीके से क्लीन कर सकते हैं। एंड आप देख सकते हो कि मैं डेली अपनी टंग क्लीन करती हूँ, बट आज मैं करके दिखा रही हूँ आपको, तब भी देखो इसमें से गंदगी निकलती है, बिकॉज हम खाते रहते हैं ना तो वो इकट्ठा हो जाता है। तो आपको टंग क्लीन करना बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट टंग के बाद आते हैं हमारे टीथ। ब्रश सारी चीज़ें नहीं कर पाता है। स्पेशल केयर हम इस फ्लॉस से कर सकते हैं। जैसे जो लोग नॉनवेज खाते होंगे वो लोग ज़्यादा रिलेट कर सकते हैं। हमारे दांतों में ना कई बार खाना फंस जाता है, कुछ चीज़ें ऐसे खा लेते हैं वो फंसा रह जाता है, ब्रश भी कई बार उन चीज़ों को नहीं निकाल पाता है। तो इस टाइप के जो फ्लॉस होते हैं ना मार्केट में ईजिली मिल जाते हैं। इस तरीके के फ्लॉस यूज़ किया करो जब भी आपको लगे आपके दांतों में कुछ फंसा है या नॉन वेज खाए उसके बाद आप यूज़ कर सकते हो। कुछ खाने के बाद अगर आप डेली से एक हैबिट बना लोगे तो, तो और भी ज़्यादा अच्छा है।
एंड ट्रस्ट मी, अगर आप लोगों ने ये चीज़ें फॉलो करना स्टार्ट कर दी तो आपको बैड ब्रीथ की प्रॉब्लम कभी नहीं होगी। तो tip number two is mouth के बाद हमारी सेकंड स्मेल की प्रॉब्लम कहाँ से होती है? Underarms. लाइक हमारे अंडर आर्म्स काफ़ी ज़्यादा स्टिंग करते हैं, हर किसी के करते हैं, किसी के ज़्यादा किसी के कम, बट करते हैं।
आप भी अगर अपने अंडर आर्म्स इस तरीके से स्मेल करोगे तो आपको भी पता लगेगा कि आपके अंडर आर्म्स स्टिंग कर रहे हैं कि नहीं कर रहे। तो मैं क्या करती हूँ, लाइक टॉवल पे अपना बॉडी वॉश लेके जस्ट अपने अंडर आर्म्स को ऐसे शावर के टाइम करती हूँ, बट मैं अभी आपको इस तरीके से दिखा रही हूँ।
क्या कोई आप लूफा ले सकते हो, ऐसे टावल ले सकते हो, काफ़ी अच्छे से क्लीन हो जाते हैं आपके अंडर आर्म्स। इससे ना आपके अंडर आर्म्स जो है ना एक्सफोलिएट हो जाते हैं, जो डर्ट इकट्ठा हो जाती है ना वो भी निकल जाती है। खाली हाथ से ना आपका ये डर्ट निकल नहीं पाती है। तो आप ट्राई करें कुछ लूफा या कुछ इस तरीके के टावल लेके यूज़ करें। एंड then क्या आता है, हमें अपने अंडर आर्म्स को ना हेयर फ्री रखना भी बहुत ज़रूरी है, because अगर हमारे अंडर आर्म्स में हेयर होते हैं तो पसीना ज़्यादा बनता है, इकट्ठा होता है, स्मेल बनती है, जनरेट होती है। तो अपने अंडर आर्म्स को बिल्कुल भी हेयर फ्री रखें, इससे आपकी पसीने की प्रॉब्लम कम होगी एंड बदबू की भी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। तो इस तरीके से आप अपने केयर करेंगे ना, then आप रोल ऑन ड्यू भी आते हैं कुछ, आप वो वो भी यूज़ कर सकते हो अपने अंडर आर्म्स में एंड बॉडी मिस्ट भी यूज़ कर सकते हो। इससे आपकी अंडर आर्म्स की दिक्कत, बैड स्मेल की दिक्कत ज़रूर ठीक हो जाएगी, ट्रस्ट मी।
जो हमारी थर्ड पर्सनल hygiene tips है वो है clean your vagina. I know हम लोगों में से बहुत सारे लोग इस एरिया को बिल्कुल ही नेग्लेक्ट कर देते हैं, बट अदर बॉडी पार्ट्स की तरह हमें इसे भी क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है to maintain a good hygiene. आपकी वेजाइना इंटरनली तो खुद ही क्लीन हो जाती है, बट आपको उसको एक्सटर्नली क्लीन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एंड आपको उसको एक्सटर्नली क्लीन करना भी चाहिए। आप शावर ले अपने vaginal area पे एक एक्स्ट्रा फोकस करें, लाइक उसको एक्स्ट्रा टाइम दे क्लीन करने के लिए।
तो आज मैं आपको रिकमेंड कर रही हूँ ये एवरटीन के नेचुरल इंटीमेट वॉशेस। ये नेचुरल इसलिए because it contains 100% natural active ingredients which help to clean the vaginal area while maintaining its natural pH balance. These are soap, SLS and SLS free. मैं अगर क्लियर वर्ड्स में आपको बोलना चाहूँ तो मैं ये बोलूँगी कि जैसे आपके vaginal area में कई बार इन्फेक्शन होता है, itching होती है, इरिटेशन होती है, अनप्लीजेंट ऑर्डर भी आती है, fungal ग्रोथ होती है, तो ये सब प्रिवेंट करता है ये इंटीमेट वॉशेस। अगर आप इन्हें यूज़ करने लगोगे तो आपको इस तरीके की प्रॉब्लम कभी भी नहीं होगी। They have 4 variants of intimate washes, जैसे कि आपकी नीड आप उस तरीके से खरीद सकते हो। One is for mom, one is for teen, one is natural and one is foam वाला। इसमें जो इंग्रेडिएंट्स यूज हुए हैं वो है नीम, tea tree oil, sea buckthorn and aloe vera, और जिसका मेन इंग्रेडिएंट है वो है witch hazel. Witch hazel is a popular herb used to prevent, reduce and heal postpartum vaginal infection. It helps restore pH balance and prevents itching, irritation and yeast infection. अब मैं बताती हूँ आपको इनको यूज़ कैसे करना है। आपको अपने हैंड्स क्लीन कर लेना है सबसे पहले, देन आप कुछ ड्रॉप ऑफ इंटीमेट वॉश अपने हैंड पे लो, देन अपने एक्सटर्नली वेजाइनल को आप क्लीन कर सकते हो। आप ये दिन में 2 बार कर सकते हो, शावर लेते टाइम या ऐसे ही जब आपको क्लीन करने का टाइम हो जाए आप उसे क्लीन कर लो, एक टाइम सुबह एक टाइम शाम। ऐसा करने से ना आप बहुत ज़्यादा क्लीन फील करेंगे एंड फ्रेश फील करेंगे। अब आप में से बहुत सारे लोग ये सोच रहे होंगे क्या हम इसे यूज़ कर सकते हैं, हमारी एज ये है, हमारी स्किन टाइप ये, क्या हमें सूट करेगा। तो मैं आपको बता दूँ ये हर स्किन टाइप को सूट करने वाले प्रोडक्ट्स हैं एंड ये आप किसी भी एज ग्रुप के हो आप इसे यूज़ कर सकते हो। So feel fresh and clean entire day with these Everteen intimate washes. Product details मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगी, आप चेकआउट करना चाहो तो वहां से चेकआउट कर सकते हो।
जो टिप नंबर फोर है वो एक ऐसा पार्ट है जो कि मुझे लगता है 99% लोग उसे क्लीन नहीं करते हैं। मैं भी उनमें से एक थी, बट जब से मुझे पता लगा है मैं उसका प्रॉपर ख्याल रखने लगी हूँ। वो है हमारा बेली बटन। हमें अपने बेली बटन, नाभि यानी कि इसको अच्छे से क्लीन करना ज़रूरी है, बिकॉज ये इस तरीके का स्ट्रक्चर वाली जो जगहें होती है ना उसमें डर्ट ईजिली इकट्ठा हो जाता है। एंड नाभि आपका लाइक एक क्रूशियल पार्ट है आपकी बॉडी का जो आपको बहुत मेंटेन एक क्लीन रखना चाहिए।
बिकॉज इसके अंदर ना आप जब करोगे ना, आप क्लीनिंग प्रोसेस फॉलो करोगे तो आप देखोगे कि आपका बेली बटन कितना ज़्यादा गंदा था, आपको खुद को रियलाइज़ होने वाला है। तो इसको आप अच्छे से क्लीन करें, जब भी शावर लें आप इसे अच्छे से क्लीन करें एंड इस पर एक्स्ट्रा फोकस दें।
तो मैं आपको बताती हूँ मैं अपना बेली बटन कैसे क्लीन करती हूँ। मैं जस्ट अपना शावर जेल लेती हूँ और ईयरबड, क्योंकि फिंगर हमारी थोड़ी सी बड़ी हो जाती है, ईयरबड लेके उसको डिप करके देन अंदर से मैं क्लीन कर लेती हूँ। एंड जितनी बार मैं क्लीन करती हूँ, लाइक मैं वीक में एक दो बार क्लीन करती हूँ एंड हमेशा थोड़ी बहुत डर्ट तो निकलती है, आप देख सकते हो। देन एक टॉवल लेके ना जस्ट आउटर एरिया जो होता है ना उसको अच्छे से एक्सफोलिएट कर देती हूँ, बिकॉज साइड साइड में भी ना कई बार डर्ट इकट्ठा हो जाती है बिकॉज इसका स्ट्रक्चर ही ऐसा होता है। तो इस तरीके से आप भी अपना बेली बटन क्लीन कर सकते हो।
तो जो टिप नंबर फाइव है वो है हमारा ईयर एरिया। लाइक हम कान को बिल्कुल ही नेग्लेक्ट कर देते हैं, हम इतना अपना चेहरा धो लेते हैं, नीचे से बॉडी धो लेते हैं, बट हम अपने कान को तो भूल ही जाते हैं। तो हमें अपने कान को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है बिकॉज इसका जो शेप एंड स्ट्रक्चर है वो कुछ इस तरीके से है, इस तरीके का है जैसे कि आपकी ना डर्ट और गंदगी, लाइक गंदगी बैक्टीरिया इजीली इकट्ठा हो सकता है एंड इसमें बिल्कुल ध्यान नहीं देते बिकॉज ये हमें दिखता भी नहीं है ना, तो हम इसे भूल ही जाते हैं। बट हमारे कान दूसरों को तो दिखता है ना, तो हमें इसे क्लीन करना उतना ही ज़रूरी है जितना आप अपने अदर बॉडी पार्ट्स को क्लीन करते हैं। एंड जब आप ये चीज़ें क्लीन करना स्टार्ट कर देंगे ना, तब खुद में कॉन्फिडेंट फील करोगे, सामने वाले के ऊपर अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा, खुद को भी बहुत अच्छा फील होगा।
आप एक ईयरबड की हेल्प से अपने कान के अंदर का जो होल है ना उसे क्लीन कर सकते हैं। यहाँ पे ईयर वैक्स इकट्ठा हो जाती है, बहुत गंदा लगता है, तो आप इसको ज़रूर क्लीन करना। एंड आपके ना कई बार कान के ना साइडों साइडों में एंड कान के पीछे भी ना डर्ट इकट्ठा हो जाती है, गंदगी हो जाती है, तो आप उसको ना ऐसे एक टॉल लेके इसके अंदर शावर जेल डाले या इसको गीला करके ही भी आप ऐसे क्लीन कर सकते हो। पीछे से अच्छे से क्लीन करो, अंदर से पूरा अच्छे से रगड़ के फिंगर के हेल्प से अच्छे से क्लीन करो, आपके कान ज़रूर क्लीन हो जाएंगे।
तो जो टिप नंबर सिक्स है वो है लाइक हमारे पैर। हम अपना चेहरा चमका लेते हैं, बाल अच्छे से बना लेते हैं, कपड़े अच्छे पहन लेते हैं, बट हमारे पैरों का क्या? लाइक अगर आप शूज़ पहनते हो तो आपके तो पैर छिप जाते हैं, बट अगर आप हील्स पहनते हो, कुछ वेजेस पहनते हो इस तरीके का जिससे आपके पैर जो विजिबल है एंड अगर वो गंदे लगते हैं तो आपकी पूरी पर्सनालिटी बिल्कुल बेकार हो जाती है सामने वाले के लिए। हाँ तो लेते पूरे अच्छे से ऊपर तक, नीचे पैर को बिल्कुल भूल जाते हैं। तो हफ्ते में एक दिन निकाल के आप अपने पैरों को थोड़ा सा पेम्पर कर सकते हो, उन्हें क्लीन कर सकते हो, उन्हें अच्छा बना सकते हो और ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। कुछ स्टेप फॉलो करोगे एंड आपको एक अच्छे फीट ईजिली घर पे मिल जाएंगे।
आप ना एक टब में वार्म वाटर लेके 10 से 15 मिनट अपने पैरों को ना सोक कर सकते हो। इससे क्या होता है, आपको जो डर्ट, इम्प्योरिटी, मिट्टी वगैरह होती है वो फूल जाती है एंड ईजी हो जाता है उसको रिमूव करना एंड आपकी क्रैक हील की प्रॉब्लम भी कभी नहीं होगी। उसके बाद आपको करना है अपने पैरों को एक्सफोलिएट। उसके लिए मैं यहाँ पे एक स्क्रब यूज़ कर रही हूँ, बॉडी स्क्रब। देन अपने पैरों को एक्सफोलिएट कर रही हूँ to remove dead skin, tanning, क्योंकि डर्ट वगैरह बहुत ईजिली टैनिंग हमारे पैरों पे इकट्ठा हो जाती है, तो एक्सफोलिएशन से हमारे पैर बहुत ज़्यादा क्लीन हो जाते हैं।
Then इन सब के बाद
बाद मैं लगाती हूँ अपने पैरों पर कोई भी बॉडी लोशन या फुट क्रीम्स भी अवेलेबल है मार्केट में, आप कोई भी मॉइस्चराइजर लगा सकते हो अपने पैरों में। आपके पैरों को भी मॉइस्चराइजर की उतनी ही ज़रूरत होती है जितना आपके अदर बॉडी पार्ट्स को। इससे आपकी क्रैक हील की प्रॉब्लम नहीं होगी, पैर भी काफ़ी सुंदर लगेंगे।
तो जो लास्ट एंड सेवन नंबर की टिप है वो बहुत ज़्यादा कॉमन है, बट फिर भी मैं इसे लास्ट में बता रही हूँ।
जो हमारी गंदगी स्टार्ट होती है ना, जो हमें इन्फेक्शन की प्रॉब्लम होती है, वो हमारे शुरू होती है हमारे हाथों से। ये हमें कोरोना ने तो बता ही दिया है कि हमें अपने हाथ कितने ज़्यादा क्लीन रखने चाहिए अगर आपको इन्फेक्शन से बचना है। बट हम अपने हैंड तो वॉश कर लेते हैं हैंड वॉश से, देन हमें लगता है कि ठीक है हमारा इन्फेक्शन निकल गया, हम, हम क्लीन हो गए। बट जो कुछ गंदगी जो हमारे नेल्स के अंदर रह जाती है, खासकर लड़कियों में प्रॉब्लम होती है बिकॉज हम लड़कियां लंबे लंबे नेल्स रखते हैं, तो बहुत ईजी हो जाता है आपका डर्ट उसमें इकट्ठा होना। एंड गंदे नेल्स ना दिखने में भी काफ़ी बुरे लगते हैं और हाइजीन के लिए तो है ही बुरे वो।
तो आपको अपने नेल्स को अंदर से क्लीन करना पड़ेगा। अगर आपके पास मैनिक्योर किट है तो उसमें ऐसे टाइप के टूल्स होते हैं जिससे आप अपने नेल्स के अंदर से क्लीन कर सकते हो। अदरवाइज़ आपके घर में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी जिनकी शेप ऐसी हो, उससे भी आप अपने नेल्स को अच्छे से क्लीन कर सकते हो। ज़रूरी नहीं बहुत ज़्यादा पैसा खर्च करना है। देन उसके बाद ये क्लीन करने के बाद ना आपको एक ब्रश की हेल्प से ना अपने नेल्स को इस तरीके से वॉश करना चाहिए। इससे ना अंदर से आपके नेल्स आप जब क्लीन करोगे ना तो बहुत वाइट वाइट एंड अच्छे लगेंगे। तो इस तरीके से मैं अपने नेल्स क्लीन करती हूँ।
तो गाइस ये थी मेरी सेवन Personal Hygiene Tips जो मैं चाहती हूँ आप लोग अभी से फॉलो करना स्टार्ट कर दो। इसको फॉलो करने के बाद आप खुद में कॉन्फिडेंट फील करोगे, अच्छा फील करोगे एंड आपका जो इंप्रेशन है सामने वाले पे वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा पड़ने वाला है। आपके खुद के लिए भी अच्छा है एंड सामने वाले के लिए भी अच्छा है। एंड अगर आप लोगों को मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी हो, ज़रा भी समझ आई हो, आप रिलेट कर पाए इस वीडियो से, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कर देना। एंड अगर आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय गाइस।